आप सरहट पे भी जाएंगे, शहीद होने को तयार होंगे, तब भी आपको कुछ रही मिलेगा, चार साल बाद वापिस आईए और फिर से बेरोजगारी का आप संघर्ष करिए, उनको सरहट पे बिठाया गया, आंदोलन करते रहें, प्रधान मंत्री जी के पास पांच मिनट का समय नहीं था कि वो मिलने भी चले जाएं, अपना आत्म सम्मान है, आज किसी से लड़ रहे हो, महंगाई से लड़ रहे हो, हर्याना के प्रदेश के बच्चों ने, आपके बच्चों ने, यहां की बहनों ने, यहां के बुजर्गों ने, पूरे देश का सम्मान रखा है, दस सालों से आपके प्रदेश में भाजबपा की सरकार रही है, और आपको इस सम्मान की सुरक्षा करने के बदले में इन्होंने क्या दिया, आपको अपमानित किया, और आपका निरादर किया, हर स्तर पर आपका निरादर किया, यहां क्या किसान इस पूरे देश का अंदाता है, आपने अंदोलन किया, तीन काले कानून लाएं, आपने अंदोलन किया, आप खड़े रहे, डटे रहे, आपको क्या मिला, आसुग गैस मिली, लाठिया मिली, सुनवाई नहीं मिली आपको कहा गया था कि MSP मिलेगी आज भी जो MSP 24 आपके जो उपज है उन पे दे रहे हैं इंग मेंसे तो 10 आप उगाते ही नहीं है आपके साथ विश्वास चाथ हुआ हर स्थर पर नौजवानों के साथ देखिए यहाँ पे इतनी बेरोजगारी है कि मुझे बताने की जरूरत नहीं है आप हाथ उठा के बताएए कितनों को रोजगार मिलाएं सरकार से एक हाथ नहीं उठेगा सब मना कर रहे हैं यहाँ के नौजवान करमट है हम दिल्ली के बड़े शहर में देखते हैं दिल्ली में, मुंबई में, अलग-अलग शहरों में यहाँ से पलायन करके जाते हैं रोजगार वहाँ मिलता है तो हम खुद देखते हैं जब भी मैं मिलती हूँ कोई हर्याना का युवा है मुझे मालुम होता है यह करमट बच्चा है मेंनती बच्चा है इसका आत्म सम्मान है लेकिन हर्याना के अपने प्रदेश में जो दस सालों से सरकार चल रही है उसने इसका भी सम्मान नहीं किया नौजवानों के लिए क्या मिला बेरोज़गारी मिली अग्णी वीर जैसी स्कीमे मिली जिससे आपको बताया गया कि आप सरहट पे भी जाएंगे शहीद होने को तयार होंगे तब भी आपको कुछ रही मिलेगा चार साल बाद वापस आईए और फिर से बेरोज़गारी का आप संगर्श करिए पहलवानों को देखिए हमारे खिलाडी है इनके साथ क्या किया गया हमारा सम्मान रखते है पूरा देश देखता है अलिम्पिक्स में जाते है हिम्मत करते है इतनी महनत करते है मैं जानती हूँ कि गाओं गाओं का बच्चा हर्याना में महनत करके आगे बढ़ता है अस्पोर्ट में और उनके साथ क्या किया गया उनको सरक पे बिठाया गया आंदोलन करते रहें क्रधान मंत्री जी के पास पांच मिनट का समय नहीं शाथ कि वो मिलने भी चले जाए कि पूछ लें कि क्या बात है किस तरह से हम आपकी मदद कर सकते हैं और तिर आप सब ने खुद ही देखा कि ओलिम्पिक्स में अभी हाल में क्या हुआ आप लड़ने वाले लोग हो अपना आत्म सम्मान है आज किसी से लड़ रहे हो महंगाई से लड़ रहे हो महंगाई से लड़ रहे हो संघर्ष कर रहे हो कुछ नहीं कर रही आपके दिए जहां देको स्कारी नौकियां सब खाली पड़ी रहती हैं तो आपके सामने आपका भविश्य क्या है आज आत्म सम्मान से जीना है नियाए चाहिए तो इस सरकार को फेक निकालो हटा दो इस सरकार को कुछ नहीं मिला है आपको इस सरकार से से बड़ी बड़ी बाते हैं और मुझे ताजयूब होता है कि बड़े से बड़े प्रधान मंत्री भी यहाँ आते हैं वही पुरानी बाते कह रहे हैं जो 10 साल पहले कहीं आज बाते कर रहे हैं कि वो यह करेंगे वो करेंगे मस्पी करेंगे रोजगार दिलवाएंगे अरे 10 सालों में क्यों नहीं कि